हाय फ्रेंड्स, नमस्कार। नो योर फूड चैनल पर आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम जानेंगे दूध के बारे में। जी हाँ फ्रेंड्स, आज हम आपको बताएंगे दूध से होने वाले फ़ायदे और नुकसान के बारे में। यूं तो दूध से सब परिचित हैं, लेकिन इसके कुछ फ़ायदे और नुकसान के बारे में लोग शायद ही जानते होंगे। दूध का इस्तेमाल कर कई चीज़ें बनाते हैं, जैसे दही, मक्खन, छाछ, पनीर, आइसक्रीम, खीर, मिठाइयाँ इत्यादि। और शायद ही कोई इंसान इन सभी चीज़ों को खाने से वंचित हो। दूध कैल्शियम का मुख्य स्रोत है। वेदों से लेकर आयुर्वेद तक में दूध के बारे में बहुत सारी अच्छी बातें बताई गई हैं। फ्रेंड्स, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। बेल आइकन को जरूर प्रेस करें जिससे कि आगे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको पहले मिले। दूध पीने का सबसे सही समय शाम का वक्त है, लेकिन ऐसा भी नहीं है कि सुबह दूध पीने से आपको कोई फ़ायदा नहीं होगा। दूध को किसी भी समय पिया जा सकता है। तो सबसे पहले आइए जानते हैं इसमें मौजूद विटामिन और मिनरल्स के बारे में। यूएसडीए के रिसर्च के अनुसार 100 ग्राम दूध में कैलोरी 60, पानी 88.13 ग्राम, प्रोटीन 3.28 ग्राम, carbohydrate 4.67 gram, lipid fat 3.2 gram, sugar 4.81 gram, calcium 123 milligram, magnesium 12 milligram, phosphorus 101 milligram, potassium 150 milligram, sodium 38 milligram, zinc 0.41 milligram, copper 0.001 milligram, thiamine 0.056 milligram, riboflavin 0.138 milligram, niacin 0.105 milligram, pantothenic acid 0.043 milligram, vitamin B six 0.061 milligram, vitamin E 0.05 milligram, choline 17.8 milligram, cholesterol 12 milligram, selenium 1.9 microgram, vitamin B twelve 0.54 microgram, vitamin A 32 microgram, retinol 31 microgram, carotene beta 7 microgram, vitamin D 1.1 microgram, vitamin K 0.3 microgram, saturated fatty acid 1.86 gram, mono unsaturated fatty acid 0.688 gram और poly unsaturated fatty acid 0.108 gram पाया जाता है। अब आइए जानते हैं इसके फ़ायदे के बारे में। नंबर वन, हड्डी और मांसपेशियों के लिए फ़ायदेमंद। दूध और अन्य डेयरी उत्पाद कैल्शियम और मैग्नीशियम के महत्वपूर्ण स्रोत होते हैं। यह दोनों पोषक तत्व हड्डियों के विकास के लिए जरूरी माने गए हैं। दूध हड्डियों को मजबूत बनाकर बढ़ती उम्र में ऑस्टियोपोरोसिस और फ्रैक्चर से बचाव में मदद कर सकता है। इसके अलावा दूध में प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट भी काफ़ी मात्रा में होता है, जिसे मांसपेशियों के लिए फ़ायदेमंद माना जाता है। नंबर दो, दांत के लिए फ़ायदेमंद। दूध के गुण में दांतों की देखभाल करना भी शामिल है। इसमें कैल्शियम और फास्फोरस जैसे पोषक तत्व होते हैं जो दांतों को कैविटी से बचाकर इन्हें स्वस्थ रख सकते हैं। अगर आप दांत मजबूत रखना चाहते हैं तो रोजाना दूध पिएं।
दूध आपको दांतों से कई परेशानियों की समस्याओं से बचाता है। नंबर तीन, वजन कम करने में सक्षम। दूध बढ़ते वजन को कम करने में मददगार साबित हो सकता है। दरअसल दूध और डेयरी उत्पाद प्रोटीन के अच्छे स्रोत हैं और प्रोटीन वजन घटाने व नियंत्रित करने में सहायक होता है। इसकी मदद से भोजन के बाद भी बार बार होने वाली खाने की इच्छा को कम करके एनर्जी की खपत को रोकता है, जिससे शरीर में फैट कम हो सकता है। इसके अलावा दूध व डेयरी प्रोडक्ट में conjugated linoleic acid C L A होता है, जिसमें वजन व चर्बी कम करने वाला एंटी ओबेसिटी गुण होता है। लेकिन इस बात का ध्यान रखना जरूरी है कि दूध प्रोटीन के साथ साथ वसा का भी अच्छा स्रोत है। ऐसे में दूध के सेवन के साथ साथ नियमित तौर पर व्यायाम करना भी आवश्यक है। नंबर चार, हृदय के लिए उपयोगी। रोजाना दूध पीने के फायदे में हृदय स्वास्थ्य भी शामिल है। इसके नियमित सेवन से हृदय संबंधी बीमारियों से बचाव में मदद मिल सकती है। एक रिसर्च के मुताबिक रोजाना 200 ml दूध पीने वाले लोगों में स्ट्रोक का सात प्रतिशत जोखिम कम होता है। हालाँकि ध्यान रहे कि हृदय रोग के मरीज के लिए लो फैट मिल्क या टोन्ड मिल्क का सेवन फायदेमंद हो सकता है। फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर दबाएँ। अब आगे चलते हैं। नंबर पाँच, डायबिटीज़ के लिए फ़ायदेमंद। रोज़ाना दूध पीने से मधुमेह के खतरे से भी बचा जा सकता है। इसमें मौजूद कैल्शियम, मैग्नीशियम व पेप्टाइड्स शरीर में ग्लूकोज टॉलरेंस और इंसुलिन सेंसिटिविटी को संतुलित करते हैं। डेयरी पदार्थ में मौजूद fatty acid type two diabetes के जोखिम को कम कर सकता है। दूध के साथ दही भी टाइप टू डायबिटीज़ के जोखिम को कम करने में प्रभावी हो सकता है। इसी वजह से डायबिटीज़ के लिए आहार में दूध व दही को शामिल करने की सलाह दी जाती है। नंबर छः, पेट के लिए फ़ायदेमंद। दूध के फायदे में पेट का स्वास्थ्य भी शामिल है। दूध अपच व एसिडिटी के साथ साथ अन्य कई तरह की पेट संबंधी समस्याओं से राहत दिलाने में मदद कर सकता है। दूध में एंटासिड प्रभाव होता है जो पेट संबंधी समस्याओं जैसे अपच और एसिडिटी से राहत दिलाने में मदद कर सकता है। इसके लिए ठंडे दूध का इस्तेमाल किया जाना चाहिए। ठंडा दूध पेट के लिए एसिड को न्यूट्रलाइज करता है, जिससे एसिडिटी से राहत मिल सकती है। वहीं दूसरी ओर कुछ लोगों में खाली पेट या ठंडे दूध का सेवन गैस की शिकायत पैदा कर सकता है। नंबर सात, नींद के लिए फायदेमंद। दूध के लाभ में रात को अच्छी नींद को बढ़ावा देना भी शामिल है। रात को सोने से पहले दूध पीने से नींद अच्छी आती है। दूध में एमिनो एसिड ट्राइप्टोफन और मेलाटोनिन होता है, जो नींद लाने में मदद कर सकता है। रात में नींद न आने, बेचैनी या नींद बीच में टूट जाने की समस्या है तो रोजाना रात को सोने से पहले नॉर्मल या गर्म दूध का सेवन किया जा सकता है। फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे आगे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको पहले मिले। नंबर आठ, ब्लड प्रेशर के लिए फ़ायदेमंद। लो फैट मिल्क का सेवन करने से हाइपरटेंशन यानी उच्च रक्तचाप को नियंत्रण में रखा जा सकता है। एक रिसर्च के अनुसार कम वसा वाले डेयरी उत्पादों का सेवन बढ़ती उम्र में उच्च रक्तचाप की रोकथाम में अहम भूमिका निभा सकता है। डेयरी प्रोडक्ट प्रोटीन और बायोएक्टिव पेप्टाइड्स से समृद्ध हैं, जो एंजियोटेंसिन आई कन्वर्टिंग एंजाइम को बाधित कर एंडोथेलियम फ़ंक्शन को मॉड्यूलेट करके या कहें शरीर के वज़न को प्रभावित करके रक्तचाप पर लाभकारी प्रभाव डाल सकते हैं। डेयरी पदार्थ में मौजूद कैल्शियम, मैग्नीशियम और पोटेशियम जैसे मिनरल भी ब्लड प्रेशर रेगुलेशन और उच्च रक्तचाप के जोखिम को कम करने के लिए महत्वपूर्ण हैं। नंबर नौ, स्ट्रेस व डिप्रेशन कम करने में उपयोगी। न्यूट्रिशन की कमी की वजह से होने वाली दिमाग संबंधी परेशानी में दूध मददगार साबित हो सकता है। दरअसल दूध में उच्च गुणवत्ता वाला प्रोटीन एमिनो एसिड होता है। मस्तिष्क में कई न्यूरोट्रांसमीटर अमीनो एसिड से ही बने होते हैं, जो मस्तिष्क के कामकाज और मानसिक स्वास्थ्य को प्रभावित करते हैं। इसकी कमी होने पर गुस्सा आना, मूड खराब होना, स्ट्रेस व डिप्रेशन हो सकता है। इसी वजह से दूध में मौजूद प्रोटीन को स्ट्रेस व डिप्रेशन से राहत पाने के लिए अच्छा माना जाता है। रात को दूध पीने से चिंता संबंधी विकारों को कम किया जा सकता है। नंबर दस, साफ और दमकती त्वचा के लिए फ़ायदेमंद। साफ और चमकदार त्वचा की चाहत रखने वालों को भी दूध का सेवन अवश्य करना चाहिए। त्वचा के लिए दूध को पीने के साथ चेहरे पर भी लगाया जा सकता है। रोज दूध पीने के फायदे में त्वचा में चमक, स्किन का जमा दिखना, सन टैन से बचाव व चेहरे के दाग धब्बे का कम होना शामिल है। साथ ही स्किन को हाइड्रेट करने और ब्लैक हेड्स व व्हाइट हेड्स को साफ करने में भी दूध के पाउडर को लाभदायक माना गया है। नंबर ग्यारह, बालों को मजबूत बनाने में फ़ायदेमंद। दूध में कैल्शियम और प्रोटीन की अच्छी मात्रा होती है। दोनों पोषक तत्व बालों के विकास के लिए महत्वपूर्ण बिल्डिंग ब्लॉक की तरह काम कर सकते हैं। खासकर प्रोटीन बालों को झड़ने से रोकता है और ग्रोथ में मदद करता है। वहीं कैल्शियम भी बालों को स्वस्थ रखने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। इसके अलावा दूध में मौजूद नियासिन, बायोटिन, पैंटोथेनिक एसिड भी बालों के स्वास्थ्य के लिए लाभदायक होते हैं। नंबर बारह, थकान दूर करने में सक्षम। यदि आपको काम और धूप के वजह से थकान तथा घुटनों, हाथों, पैरों में दर्द महसूस हो रहा है तो आप एक गिलास दूध में थोड़ा इलायची पाउडर और चीनी मिलाकर उबालें तथा उसका सेवन कर थोड़ा आराम करें। फिर आप खुद ही अपने आप को एक्टिव महसूस करेंगे और दर्द भी गायब हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, ये तो हुए दूध के फ़ायदे। अब बात नुकसान की करते हैं। दूध में लैक्टोज होता है जो कभी-कभी पाचन को ख़राब कर सकता है। इस कारण ज़्यादा दूध पीने से किसी-किसी को दस्त या गैस की समस्या हो सकती है। कुछ लोगों को दूध से एलर्जी भी हो जाती है, इसका कारण भी लैक्टोज ही होता है। ऐसे में यह इम्यून सिस्टम को प्रभावित कर सकता है। ज़्यादा दूध पीने से क्या होता है, अगर आप भी यह सोचते हैं तो जान लें कि इससे हिप यानी कूल्हे के फ्रैक्चर का खतरा बढ़ सकता है। इसके पीछे भी लैक्टोज को ही कारण माना गया है। एक दिन में कितना दूध पीना चाहिए ये निर्भर करता है आपके कार्य पर कि आप कितना हार्ड वर्क करते हैं। तीन गिलास से अधिक दूध का सेवन सेहत के लिए हानिकारक हो सकता है।
ऐसे में उम्र के हिसाब से दूध का सेवन कितना करना है, इस बारे में डॉक्टरी सलाह जरूर लें। एक सवाल और आता है कि क्या कच्चा दूध पीने के फायदे होते हैं? वैज्ञानिकों की माने तो, तो कच्चा दूध फूड पॉइजनिंग के रिस्क को बढ़ा सकता है। इसी वजह से कच्चे दूध के फायदे के झूठे दावों पर न जाएं। तो फ्रेंड्स, ये थे दूध के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट जानकारी। वीडियो कैसी लगी कमेंट कर हमें ज़रूर बताएं तथा वीडियो को लाइक और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को ज़रूर दबाएं, जिससे अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको पहले मिले। धन्यवाद।